आज की इस कक्षा में हम वर्ग निकालने की कुछ लघु विधियाँ अर्थात शॉर्ट मेथड्स या ट्रिक कहें, ये सीखेंगे। तो हमारा पहला जो लघु विधि या ट्रिक है वो है सर्वसमिका का प्रयोग द्वारा। तो एक हम उदाहरण लेते हैं, उदाहरण की सहायता से इसे समझने की कोशिश करते हैं। 24 का स्क्वायर, तो इस 24 को हम लिख सकते हैं 20 जोड़ 4 का वर्ग। ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि हम एक सर्वसमिका जानते हैं a प्लस बी का होल स्क्वायर या वर्ग बराबर a का वर्ग जोड़ two A B plus B का वर्ग। तो इसी सर्वसमिका का प्रयोग कर हम ये वर्ग निकाल रहे हैं। तो यहाँ हो जाएगा 20 का वर्ग और ये हो जाएगा दो गुना बीस गुना चार और ये चार का वर्ग। ठीक इससे आप मिलान कीजिए, ए की जगह यहाँ 20 है, बी की जगह चार है। तो ये हो गया हमारा 400 और ये हो गया 160 और ये हो गया 16। इन सभी को आप जोड़ें तो यह हमारा आ जा रहा है 576। अब इसे आप जो सामान्य विधि है चौबीस गुना चौबीस ये करके आप वेरीफाई कर सकते हैं। एक और उदाहरण लेते हैं, 29 का वर्ग। तो इस 29 को हम लिख सकते हैं 30 घटाओ एक। गौर करें, हमें, हमने यहाँ 20 जोड़ 9 नहीं लिखा। जैसे यहाँ 24 में 20 जोड़ 4 लिखा था, यहाँ 20 जोड़ 9 नहीं लिखा, क्योंकि हमें लघु विधि चाहिए जो आसान हो। तो ये घटाव करना, ये इस तरह से लिखने से हमें ज़्यादा आसानी होगी, क्योंकि हमारा जो सर्वसमिका है a माइनस बी का whole square equal to A square minus two A B plus B square. इसी सर्वसमिका का प्रयोग, आइडेंटिटी का प्रयोग हम लोग यहाँ करेंगे। तो ये हो जाएगा 30 का वर्ग घटाओ दो गुना तीस गुना एक और जोड़ एक का स्क्वायर।
तो ये हो जाएगा 900 घटाओ 60 जोड़ एक। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, पहले जो धनात्मक है उसको पहले लिख लिए, उसको कर लेंगे, जोड़ लेंगे, घटाओ 60। तो ये हो गया 901 घटाओ 60। आप ये समझाने के लिए हमने इतने स्टेप लिखे हैं, आप जल्दी करना है, आप इतने स्टेप जब समझ जाएंगे तो नहीं करेंगे, आप सीधे इसे कर लेंगे। तो ये हमारा आ जा रहा है 841। इन दो उदाहरणों से आप, आ, हमें, हमें विश्वास है आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि सर्वसमिका का प्रयोग कर हम आसानी से वर्ग कैसे निकाल सकते हैं। हमारी दूसरी लघु विधि है विकर्ण विधि। इसे भी एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। एक संख्या हम लेते हैं 275 और इसका वर्ग करना है। इस संख्या में हम देख रहे हैं कितने अंक हैं, 1 2 3। तो हम आ, क्या करेंगे, सबसे पहले तीन इकाइयों वाला एक वर्ग बनाएंगे। ये देखिए तीन इकाई वाला एक वर्ग हमने बना लिया है, एक दो तीन, आ, एक दो तीन। अब इन सारे विकर्णों को हम आ, रेखा द्वारा मिला देते हैं, इस तरह से खींच देते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे कि हम हर इकाई पर इधर से ये दो, ये सात, ये पाँच, इधर भी ऐसा करेंगे, दो सात पाँच, इधर से ऐसे हमने लंबवत 275 लिख दिया, इधर क्षैतिज में 275। गौर से देखिएगा, अब हम क्या करेंगे, इस दो का इस दो से गुना करेंगे तो दो दुना चार, ये इकाई यहां हम लिखेंगे इकाई वाले अंक को, तो यहां तो दहाई कुछ नहीं है तो ये जीरो आया। अब इस दो से सात को गुना करेंगे तो दो सते चौदह, तो इकाई को हम यहां लिखेंगे और दहाई को यहां, चौदह हो गया। अब दो से पांच को गुना करें, दो बचे दस, तो यहां इकाई में शून्य हो गया और ये दहाई में हमारा एक हो गया। अब ये दूसरी वाली लाइन को हम करते हैं गुना, सात दुना चौदह, तो उसी तरह से हम इस तरह से लिखते हैं चौदह, सात सते उनचास, दहाई में यहाँ चार और इकाई में नौ, सात पचे पैंतीस, तो यहाँ दहाई में तीन है और इकाई में पाँच। अब फिर पाँच से दो को करेंगे, पाँच दूना दस, तो ये यहाँ एक हो गया, यहाँ शून्य हो गया। पाँच सते पैंतीस, तीन और ये पाँच, पाँच पचे पच्चीस, ये दो पाँच। आपने गौर से देखा होगा कि इस ये जो वर्ग है, इस वर्ग में हमने विकर्ण के नीचे वाले भाग में इकाई लिखा है और ऊपर वाले भाग में दहाई, सभी में हमने ऐसा ही किया है। अब अगला स्टेप हम क्या करने जा रहे हैं, अब हम विकर्ण वाली दिशा में अर्थात तिरछा हम जोड़ेंगे। तो यहाँ तो सिर्फ एक है पाँच, तो यहाँ हमने लिख दिया पाँच। अब यहाँ देखेंगे इस सीध में कितनी अंक हैं, तो ये पाँच दो सात पाँच बारह, बारह का हो गया हमारा दो और एक हासिल चला जाएगा। तो यहाँ शून्य है, ये तीन में एक हासिल हमने जोड़ दिया, चार हो गया, चार नौ तेरह और तेरह और तीन सोलह, सोलह का यहाँ छः। अब एक हासिल हो गया। अब इधर हम जोड़ेंगे एक और एक दो और ये चार मिला देंगे तो ये छः हो गया, फिर चार आ, हो गया दस और ये चार चौदह और एक पंद्रह। तो इसको थोड़ा सा हम आ, ऐसे तीर करके यहाँ पर लिख लेते हैं, पंद्रह का पाँच। अब हासिल रह गया एक, तो अब एक को हम अभी ऊपर वाले को जोड़ते हैं, एक और एक दो और एक ये चार, दो और चार छः और ये एक सात। तो इसको भी हम इधर तीर से आ, कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पहले से लिखा हुआ है अंक। अब ये शून्य है, यहाँ और कुछ नहीं है, तो इसका तो जोड़ यहाँ पर शून्य आएगा। अब हम इस दिशा से दाहिनी ओर से, तो ये हमारा होगा पाँच इकाई में, इसके बाद दो, इसके बाद छः, इसके बाद पाँच, इसके बाद सात, इसके बाद शून्य। लेकिन शून्य का शुरू में शून्य का कोई महत्व नहीं होता है, इसलिए हमारी संख्या हो गई सात पाँच छः दो पाँच। तो ये 275 का वर्ग निकल गया। आप इसे आ, सामान्य विधि से 275 गुना 275 करके आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। हमारा तीसरा लघु विधि है ऐसी संख्या का वर्ग निकालना जिसका इकाई अंक पाँच है। तो आइए उदाहरणों की सहायता से हम देखते हैं। एक ऐसी संख्या लेते हैं 45 जिसके इकाई में पाँच है। अगर इसका वर्ग हमें निकालना है तो कैसे हम आसानी से निकालेंगे, इसके लिए स्पेशल ये विधि है, बहुत आसान। देखिए ये पाँच है ना, तो पाँच का वर्ग हम कर देंगे, पाँच पचे पच्चीस, ये तो हो गया, इधर हमने लिख लिया दाहिनी ओर। अब इस चार को, ये जो दहाई में चार है, तो इस चार को हम एक बढ़ा के पाँच से गुना कर लेंगे तो ये बीस हो गया।
ये यहाँ हमने लिख दिया बीस। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं, और ये अब पैंसठ। चलिए यहाँ भी वैसे ही है, देखिए इकाई में पांच है, तो जैसा इसमें हमने किया था ठीक उसी तरह से करेंगे। पांच का वर्ग किए पच्चीस। अब ये जो दहाई में छह है, तो इस छह को किससे गुना करेंगे, एक जोड़ के सात से, तो छह सते बयालीस। ये आप थोड़ा सा समझने के बाद बिल्कुल मुंहजबानी आप कर लेंगे, बिल्कुल लिखने की भी आवश्यकता नहीं होगी, सीधे आप वर्क करके लिख देंगे। देखिए एक और मैं लिख रहा हूं पंचानवे। चलिए आप अपने मन में सोचिए, जल्दी बताइए, मुझसे थोड़ा जल्दी बताइए। तो देखिए क्या होगा, पांच पचे पच्चीस, निश्चित रूप से आपने इसका वर्ग निकाल लिया होगा। पांच पचे पच्चीस और उसके बाद नौ गुना दस यानी नब्बे, तो यहां हमने लिखा नब्बे। देखिए कितना आसान तरीका है, अगर आपको इकाई में पांच मिल जाए तो। एक और देखते हैं, चलिए सौ से ऊपर वाला देखते हैं, एक सौ पांच, है ना। तो यहां फिर पांच का पच्चीस किया और यहां दस है, तो ये दस गुना ग्यारह यानी एक सौ दस। तो ये हो, यहां इस, इस तरफ हम लिख दे रहे हैं बाईं ओर एक सौ दस हो गया। तो बहुत ही आसान तरीका है।
हमारा जो चौथा लघु विधि लघु विधि है वह उन संख्याओं पर लागू होगा जो 50 से उनसठ तक की हैं। अर्थात 50 से उनसठ तक की संख्याओं का वर्ग अगर निकालने के लिए मिला तो हम इस विधि का प्रयोग करेंगे। तो उदाहरण की सहायता से इसे भी हम समझते हैं। एक उदाहरण लेते हैं, तिरपन का वर्ग करना है। तो देखिए हम क्या करते हैं, ये जो इकाई में अंक है इसका वर्ग करेंगे, तीन का वर्ग करेंगे तो नौ, और इसे दो अंकीय संख्याओं के रूप में लिखते हैं शून्य नौ। अब क्या करेंगे, दहाई में जो पांच है इसका हम वर्ग कर लेंगे तो ये होगा पच्चीस। अब क्या करेंगे, इस पच्चीस में हम ये जो इकाई वाला अंक था इसको जोड़ देंगे तो ये हो गया अट्ठाईस, ये हम यहां लिख लेंगे। तो ये हमारा तिरपन का वर्ग आ गया, इसे आप वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए एक और हम ले लेते हैं चौवन। तो चौवन का वर्ग करते हैं तो ठीक उसी तरह से इकाई चार है तो चार का अगर हम वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा सोलह, दो अंकीय संख्या बन गया है। अब ठीक इस पहले जैसे पांच का वर्ग करेंगे तो पच्चीस होगा और पच्चीस में फिर चार जोड़ेंगे तो क्या होगा, उनतीस होगा। तो ये हमारा चौवन का वर्ग निकल गया, इसे आप वेरीफाई कर सकते हैं।
इसी तरह से 50 से उनसठ तक की सभी संख्याओं का वर्ग हम निकाल सकते हैं।
हमारा पांचवा लघु विधि है सौ के करीब की संख्या का वर्ग। देखिए सौ के करीब की संख्याओं को किस तरह से हम बिल्कुल आसानी से मुंहजबानी हम वर्ग निकालेंगे। गौर से उदाहरणों को देखिएगा 101 ये 100 के लगभग करीब है, बिल्कुल करीब है। तो क्या करेंगे, एक, ये जो एक है ना, इस एक का हम वर्ग करेंगे तो एक का वर्ग एक आएगा। इसे दो अंकीय संख्याओं के रूप में हम लिखते हैं, शून्य एक, ये दो अंकीय संख्याओं के रूप में आ गया। अब 101 में देखते हैं कि ये 100 से कितना ज्यादा है, एक ज्यादा है तो हम क्या करेंगे, इस 101 में जितना 100 से ज्यादा है उसमें एक जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 102। यहां हम लिख देंगे 102। देखिए कितना आसानी से हो गया, आप इसे वेरीफाई करें। एक और लेते हैं 105। अब 5 का हम वर्ग करते हैं तो ये हो गया 25। अब हमारी संख्या 105 है, 105 है तो क्या करेंगे, इसमें 100 से जितना ज्यादा है उसको हम यहां जोड़ देंगे। 100 से 5 ज्यादा है तो 5 जोड़ देंगे तो ये हो गया 110। यहां हमने लिख दिया 110, ये निकल गया। अब चलिए 100 से थोड़ा कम वाले को लेते हैं, निन्यानवे, इसको कैसे निकालेंगे? तो ये 100 से कितना कम है, एक कम है तो एक का वर्ग हम करते हैं और दो अंकीय संख्याओं के रूप में लिखते हैं शून्य एक। और ये निन्यानवे सौ से जितना कम है, एक कम है तो एक और घटा देते हैं, ये हो गया अंठानवे, ये हमने लिख दिया अंठानवे। चलिए एक और देखते हैं, चलिए और स्पष्ट हो जाएगा। आ, ये हम ले रहे हैं छियानवे, छियानवे का वर्ग, तो ये सौ से कितना कम है, चार कम है तो चार का वर्ग हमने किया सोलह। अब इसमें क्या करते हैं, ये सौ से जितना कम है उतना और इससे घटा देते हैं, तो ये आ गया बिरानवे। तो छियानवे का हमारा वर्ग इधर लिख देंगे, ये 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 वर्ग, ये बिरानवे, तो ये आ गया छियानवे का हमारा वर्ग। देखिए कितना शानदार ये तरीका है। इसे हम आगे, इसे हम हजार के करीब वाला, दस हजार के करीब वाला, इस तरह में भी हम इसे लागू कर सकते हैं, इसी तरह से उसमें भी बना सकते हैं।